तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, jawan के डे 25 की ऑफिशियल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की फाइनल रिपोर्ट आ चुकी है, यानी कल चौथे संडे की फुल डे की पूरी रिपोर्ट आ चुकी है। कल कैसी क्या कमाई करी, हिंदी से कितनी कमाई करी, box office collection net Indian से कितना रहा, पूरी दुनिया से कितनी कमाई करी, ओवरसीज से कितना कलेक्शन आया, तो सभी चीज़ों पर एक एक करके बात करेंगे। और कल 25वें दिन में इसने सिंगल डे में कौन कौन सी मूवी को बीट डाउन करा है, क्योंकि सिंगल डे में जो रनिंग मूवी है, जो लंबे टाइम तक थिएटर हाउस में टिकती हैं, वो कभी कभी ज़बरदस्त रिकॉर्ड सेट करके जाती है, क्योंकि सम टाइम हमें कॉम्पिटिशन देखने को नहीं मिलता है। लाइक पद्मावत, के जी एफ टू, इन्हें लंबा स्क्रीन दिया गया था, तो आसपास ऐसे ही jawan के टाइम पर, पर jawan के टाइम ऐसा नहीं है। jawan के टाइम पे हमें कंपटीशन भरपूर देखने को मिल रहा है। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार चार फिल्मों के साथ कंपटीशन देखने को मिल रहा है। गदर 2 अभी भी लगी पड़ी है, the great Indian family Vicky Kaushal की अभी भी लगी पड़ी है, फुकरे 3 मैं कहूँगा हाँ, इस फिल्म ने jawan को थोड़ा सा बीट डाउन किया है। फुकरे 3 ने स्क्रीन छीनी है, सोच खाए हैं, क्योंकि पहले चार दिन के जो कलेक्शन रहा है 43 करोड़ का कलेक्शन लेके आई है। jawan जैसी मूवी जो ब्लॉकबस्टर मूवी है उसके सामने फुकरे 3 लो बजट की मूवी है, लेकिन वैक्सीन वॉर यहाँ पर सर्वाइव कर रही है। वैक्सीन वॉर को इतना ज़्यादा कलेक्शन देखने को नहीं मिल रहा है। तो सभी चीज़ों पर एक एक करके बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को एक लाइक करना है और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है और वीडियो के अंत तक जरूर जुड़े रहें ताकि jawan movie से रिलेटेड आपको बिग अपडेट्स ऐसे ही मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। जय दोस्तों, कल सिर्फ हिंदी से मूवी ने एंड ऑफ the day तक 9.12 करोड़ का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन करा है और अब पहले 25 दिन में हाईएस्ट कलेक्शन के मामले में अगर मैं बात करूं तो jawan नंबर 1 पर आ चुकी है। 25वें दिन में सिंगल डे में हिंदी से हाईएस्ट कलेक्शन करने के मामले में, जहां पर पहले के जी एफ 2 थी, उसके बाद पद्मावत थी, उसके बाद पठान थी और फिर jawan, लेकिन अब jawan आ चुकी है नंबर 1 पर 9.12 करोड़ के हिंदी से सिंगल डे में कलेक्शन के मामले पर अपने 25वें दिन में। तो के जी एफ 2 अब नंबर 2 पे आ चुकी है, जो 6 करोड़ का कलेक्शन लेकर बैठी है सिंगल डे पे 25वें दिन में ह्यूज कलेक्शन करने के मामले में। उसके बाद पद्मावत है, उसके बाद पठान है, तो अभी नंबर 1 पर jawan आ चुकी है। इसी के साथ कल एंड ऑफ the day तक तमिल तेलुगु से मूवी लेकर आई है 25 लाख का कलेक्शन। वही बात मैं फिर कह रहा हूं कि अब जो है मूवी को साउथ में इतना ज़्यादा रेस्पॉन्स नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि राम पोथीनेनी की स्कंदा मूवी वहां रिलीज हो चुकी है और साउथ की ऑडियंस पहले अपनी रीजनल मूवी को ही प्रेफरेंस देती है बजाय बॉलीवुड और हिंदी मूवीज के। तो टोटल नेट इंडियन कलेक्शन कल हुआ था 9.37 करोड़ का, ह्यूज कलेक्शन मैं कहूँगा। 25वें दिन में इतना ज़्यादा कलेक्शन करना कोई मामूली बात नहीं है, ज़बरदस्त कलेक्शन है। उसके बाद पहले 25वें दिन में अभी तक सिर्फ हिंदी से ये मूवी कितनी ला चुकी है कलेक्शन, पाँच करोड़ का मार्वलस आंकड़ा ये अपने खाते में रख चुकी है। मात्र तीन करोड़ कम रह गए इस मूवी को कल एंड ऑफ the day तक साढ़े पाँच सौ करोड़ सिर्फ हिंदी से क्रॉस करने में। लेकिन आज डे 26 में ये मूवी आराम से साढ़े पाँच सौ करोड़ तो कंप्लीट करेगी ही करेगी, उसे क्रॉस भी करके जाएगी। और आज तो हॉलीडे है तो ज़बरदस्त आंकड़ा देखने को मिलेगा। तो तमिल तेलुगु से ये मूवी कल 25वें दिन तक 59.42 करोड़ का ह्यूज कलेक्शन अपने खाते में रख चुकी थी। और पहले 25 दिन में total net Indian collection Jawan movie का हो चुका था 607.21 करोड़ का। मार्वलस मार्वलस आंकड़ा। 600 करोड़ के मामले में नेट इंडियन कलेक्शन से इंडिया में नंबर वन मूवी बन चुकी है बॉलीवुड सिनेमा की, हिंदी सिनेमा की, जो अभी तक कोई मूवी कर नहीं पाई थी, लेकिन जवान अभी फर्स्ट नंबर पर आ चुकी है। सिर्फ फर्स्ट नंबर पर नहीं, ओनली वन मूवी जो 600 करोड़ के क्लब में एंट्री ना कि मारी बल्कि इसको क्रॉस कर दिया। अभी तो रनिंग डे बाकी है, अभी ये मूवी बाय गॉड 45 से 50 दिन चलनी ही चलनी है। हाँ, मिशन रानीगंज अक्षय कुमार की मूवी आ जाएगी, उसके बाद ग्रोथ थोड़ा स्लो देखने को मिलेगी, मैं फिर वही चीज़ कह रहा हूँ, जरूर मिलेगी, लेकिन जवान फिर भी थिएटर हाउस में बनी रहेगी। तो यस, अभी तो सिर्फ नेट इंडियन कलेक्शन 607 करोड़ का देखने को मिल रहा है, मे बी मे बी यह आंकड़ा साढ़े छः सौ करोड़ पहुंचेगा ही पहुंचेगा। इसी के साथ पहले 25 दिन में ग्रॉस इंडियन कलेक्शन हो चुका है 718 करोड़ का और ओवरसीज से आया है पहले 25 दिन में जवान मूवी के लिए 364.19 करोड़ का ह्यूज एंड मार्वलस कलेक्शन। भाई साहब, ओवरसीज से इतनी बड़ी कलेक्शन करना कोई मामूली बात नहीं है। मैं फिर कह रहा हूं, बॉलीवुड की कोई भी मूवी के लिए ये life time box office collection होते हैं, लेकिन जवान ने सिर्फ ओवरसीज से 364.19 करोड़ का ह्यूज कलेक्शन किया। इसी के साथ पूरी दुनिया से कल मूवी ने एंड ऑफ द डे तक अपने पहले 25वें दिन तक एक हज़ार बयासी करोड़ के मार्वलस आंकड़े को अपने खाते में रख चुकी है, 1082.52 करोड़। तो अभी बस 18 करोड़ और चाहिए मूवी को 1100 करोड़ कंप्लीट करने में। और मैं मान के चल रहा हूं आज जो मंडे का जो बूस्टर मिलेगा मिला होगा मूवी को, क्योंकि अच्छे रुझान देखने को मिल रहे हैं, आज भी हॉलीडे का फुल फायदा उठाते हुए जबरदस्त कलेक्शन कर रही है मूवी। तो यस, आज एंड ऑफ द डे तक मूवी पूरी दुनिया से 15 करोड़ का मिनिमम कलेक्शन तो लेके आएगी। और जब ये फाइनल रिपोर्ट कल ऑफिशियली आएगी तो बाय गॉड मैं कह रहा हूं 15 करोड़ से ज्यादा का ही देखने को मिलेगा। लेकिन अर्ली एस्टिमेट क्या लेते हैं, 15 करोड़। तो ये मूवी अगर आज 15 करोड़ की कमाई ले आ तो आज एंड ऑफ द डे तक एक हज़ार सत्तानवे करोड़ इसके खाते में आ चुके होंगे पूरी दुनिया से। बाय गॉड मजा आ जाएगा। और कल एंड ऑफ द डे तक ये मूवी 1100 करोड़ टच कर जाएगी, मतलब ट्यूसडे वर्किंग डे में ये मूवी 1100 करोड़ कवर कर जाएगी। तो मैं मान के चल रहा हूँ ये लाइफ टाइम कलेक्शन अब 1200 करोड़ ईजिली कर सकती है बाय गॉड, क्योंकि 50 दिन ये थिएटर हाउस में राज करके ही जाएगी। बाकी आप लोगों का क्या कहना है, क्या मूवी 1200 करोड़ टच कर पाएगी, नहीं कर पाएगी अपने life time box office collection के मामले में? और नेट इंडियन कलेक्शन के मामले में क्या ये मूवी साढ़े छः सौ करोड़ टच कर जाएगी? और सिर्फ हिंदी से कलेक्शन के मामले में क्या ये मूवी 600 करोड़ के आंकड़े को टच कर जाएगी? जो भी आपकी राय है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।